नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको थाॅमस अल्वा एडिसन के बारे में बताऊंगी। अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। अब जानते हैं थाॅमस अल्वा एडिसन अमेरिकी आविष्कारक एवं व्यवसायी। थाॅमस अल्वा एडिसन एक महान व्यक्ति थे। उनके नाम पर एक हजार तिरानवे आविष्कारों के पेटेंट दर्ज हैं, जो संपूर्ण विश्व में अपनी महानतम उपलब्धियों के लिए जाने वाले महान वैज्ञानिक हैं। ये वही व्यक्ति है जिन्होंने दुनिया को अंधेरे से मुक्त किया था। मेरा मतलब इन्होंने ही विद्युत बल्ब का आविष्कार किया था। 11 फरवरी अठारह सौ सैंतालीस में अमेरिका के ओहियो शहर के मिलान गांव में थाॅमस अल्वा एडिसन का जन्म हुआ था। पिता का नाम सैमुअल एडिसन और मां का नाम नैन्सी एलियट था। वे अपने सातों भी बहनों में सबसे छोटे थे। सात साल की उम्र में उनका पूरा परिवार पोर्ट ह्यूरोन, मिशिगन चला गया, जहां पर उनके पिता एक बढ़ई के रूप में फोर्ट ग्रेडिएट में काम करने लगे। थॉमस एडिसन भी सभी बच्चों की तरह पढ़ने के लिए स्कूल गए थे, लेकिन वहां से टीचर ने एडिसन को मंदबुद्धि कहकर स्कूल से बाहर बाहर निकाल दिया था, जिसकी की वजह से मात्र तीन महीने के बाद ही स्कूल वालों ने एडिसन को स्कूल से निकाल दिया, जिसे थॉमस एडिसन की पढ़ाई उनके घर उनके माताजी द्वारा दी गई, जो खुद एक अध्यापिका थी। आरजी पार्कर स्कूल से और the Cooper Union School of Science and Art से थी। एडिसन ने अपनी ज्यादातर शिक्षा प्राप्त की। बचपन में उन्हें एक स्कारलेट ज्वर आया था और उससे उबरते समय उनके दाहिने कान में चोट आ गई थी। तभी से उन्हें सुनने में थोड़ी बहुत परेशानी होती थी। जैसे जैसे एडिसन बड़े हुए उनके सुनने की क्षमता कम होती गई और एक समय ऐसा आया कि इनके बाएं कान की सुनने की क्षमता बिल्कुल से खत्म हो गई, लेकिन वो दाएं से सुन सकते थे। उन्होंने एक बार खुद ही कहा था कि मैंने 12 साल की उम्र के बाद पंछियों का गाना फिर कभी नहीं सुना। अपनी माँ से पढ़ाई के कारण एडिसन बचपन से ही जिज्ञासु हो गए थे। क्या था जिससे वो हमेशा कुछ न कुछ किया करते थे। एक बार एडिसन ने किसी से पूछा, चिड़िया कैसे उड़ लेती है? तो उसको किसी ने बताया कि वो कीड़े खाती है इसलिए उड़ लेती है। इस बात को सिद्ध करने के लिए इन्होंने अपने बगीचे से कुछ कीड़ों को पकड़ा और उसको पीसकर अपने दोस्तों को पिला दिया है कि शायद वो पंछी पंछी की तरह उड़ने लगे। लेकिन हुआ क्या, वो लोग बीमार हो गए। उनके ऐसी सोच को देखकर लोग उनको पागल कहते थे। एक हजार आठ सौ बासठ में जब इन्होंने अपनी जान पर खेलकर स्टेशन मास्टर के बच्चे को एक रेल दुर्घटना में मरने से बचाया, तब इस कारनामे से स्टेशन मास्टर बहुत खुश हुआ और उन्हें इनाम के रूप में टेलीग्राफ सिखाने का वचन दिया। सन एक हजार आठ सौ अड़सठ में उन्होंने अपना टेलीग्राफ पर पहला पेटेंट कराया और उसी वर्ष उन्होंने वोट रिकॉर्ड करने की मशीन का आविष्कार भी किया। कुछ समय बाद वो न्यूयॉर्क चले गए। काम न मिलने पर वे भी उन्हें कुछ समय गरीबी में गुजरा, लेकिन कुछ दिन बाद उन्हें स्टॉक एक्सचेंज के टेलीग्राफ ऑफिस में नौकरी मिल गई।
उन्होंने अपना टेलीग्राफ उपकरण एक्सचेंज 2000 डॉलर मिलने की आस में प्रेसिडेंट को भेंट किया, मगर इस टेलीग्राफ उपकरण से इतना प्रभावित हुआ कि उसने एडिसन को इसके चालीस हजार डॉलर दिए। यही वो समय था जब उनका समय बदला। इन्होंने अपनी प्रयोगशाला न्यूजर्सी के मैनलो पार्क में सन 1876 में किया। उनके अनेकों अनुसंधान से उन्हें मैनलो पार्क का जादूगर कहा जाने लगा। ग्रामोफोन का आविष्कार उन्होंने सन 1877 में किया। सन एक हजार आठ सौ उन्नासी में एडिसन ने विद्युत बल्ब का आविष्कार भी इसी प्रयोगशाला में किया। इन्होंने तापायनिक उत्सर्जन थर्मियनिक एमिशन के सिद्धांत का आविष्कार किया और बाद में इसी सिद्धांत पर इलेक्ट्रॉनिक बल्ब बनाए गए। सिनेमा, टेलीफोन, रिकॉर्ड और सीडी का सृजन, इन सभी चीजों का योगदान एडिसन को जाता है। यही नहीं, एडिसन के शोधों के आधार पर ही बाद में रेमिंगटन टाइपराइटर विकसित किया गया। विद्युत से चलने वाला पेन भी खोजा, जो बाद में मेमोग्राफ के रूप में विकसित हुआ। सन एक हजार आठ सौ नवासी में उन्होंने चलचित्र कैमरा भी विकसित किया। उन्होंने पूरे यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और जर्मनी के एक हजार तिरानवे पेटेंट्स अपने कब्जे में कर रखे थे। उनके इन सभी पेटेंट्स का उनके आविष्कारों पर बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ा। वे एक वैज्ञानिक के साथ-साथ एक सफल उद्यमी भी थे। वो हर दिन अपने काम करने के बाद बचे समय को प्रयोग और परीक्षण में लगते थे। जिन्हें बचपन में स्कूल से निकाल दिया गया था, कम दिमाग होने की वजह से आज उसी कल्पना शक्ति और स्मरण शक्ति का उपयोग अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने में लगाया। जनरल इलेक्ट्रिक, जो आज भी दुनिया की सबसे बड़ी व्यापार करने वाली कंपनी के नाम से जानी जाती है, ये वही चौदह कंपनियों में से एक है जिन्हें महान आविष्कारक एडिसन ने स्थापना की थी। चालीस युद्धोपयोगी आविष्कार उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में जलसेना सलाहकार बोर्ड का अध्यक्ष बनकर किया। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ पंद्रह को एडिसन दिवस का आयोजन करके विश्व कल्याण के लिए सबसे अधिक आविष्कारों के इस उपजाता को पनामा पैसिफिक प्रदर्शनी ने सम्मानित किया। नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के सदस्य के रूप में उन्नीस सौ सत्ताईस में निर्वाचित हुए। सन 1912 में इन्हें अपने पुराने सहयोगी टेस्ला के साथ नोबेल पुरस्कार मिलने को था, लेकिन टेस्ला एडिसन के साथ नोबेल पुरस्कार लेने से इनकार कर दिए। इस कारण दोनों ही वैज्ञानिक नोबेल पुरस्कार से वंचित रह गए। एक दिन फुर्सत के क्षणों में वे अपनी पुरानी यादगार वस्तुओं को देख रहे थे। तभी उन्होंने अलमारी के एक कोने में एक पुराना खत देखा और उत्सुकतावश उसे खोलकर देखा और पढ़ा। ये वही खत था जो बचपन में एडिसन के शिक्षक टीचर ने उन्हें दिया था। उसमें लिखा था, आपका बच्चा मेंटली वीक, बौद्धिक तौर पर काफी कमजोर है, उसे अब स्कूल ना भेजें।
एडिसन कई घंटों तक रोते रहे और फिर अपनी डायरी में लिखा डैश एक महान माँ ने बौद्धिक तौर पर काफी कमजोर बच्चे को सदी का महान वैज्ञानिक बना दिया। अंत समय में उन्होंने कहा, मैंने अपना जीवन कार्य पूर्ण किया, अब मैं दूसरे प्रयोग के लिए तैयार हूँ। थॉमस एडिसन का निधन 18 अक्टूबर 1931 हो गया और वो हमें छोड़कर चले गए। धन्यवाद।